नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से यूँ कह लीजिए कि लगभग डेढ़ महीने से आपका जो Current Affairs का सेशन है ये रेगुलर तौर पर आपको नियमित समय पर नहीं मिल रहा है, लेकिन अब से आपको ये वीडियोस लगातार मिलते रहेंगे क्योंकि आपकी परीक्षाएं अब बहुत ही निकट आने वाली हैं, तो इसके लिए आपकी तैयारी प्रॉपर तरीके से अभी से स्टार्ट करनी होगी। तो दोस्तों आज डिस्कस करेंगे 10 दिसंबर के Current Affairs, और यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है जो कि हमेशा की तरह बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो हाल ही में किसे वर्ष 2021 के ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अब देखिए फ्रेंड्स, 2021 और 2020 दोनों वर्षों के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है। 2021 के लिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है ये प्रदान किया गया है, जो ये क्रम में सत्तावनवां होगा, जरूर याद रखना, और 2020 वाला जो होगा ये क्रम में छप्पनवां होगा। तो यहाँ पर जो सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो मिला है किसको? दामोदर मौजो को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। दामोदर, दामोदर मौजो जो कि एक कोंकणी लेखक हैं, इनको सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 प्रदान किया जाएगा। दामोदर मौजो को ज्ञानपीठ पुरस्कार से पहले साहित्य अकादमी पुरस्कार, गोवा कला अकादमी साहित्य पुरस्कार, कोंकणी भाषा मंडल साहित्य पुरस्कारों से भी नवाजा जा चुका है। वहीं पर नीलमणि फूकन जो कि एक असमिया कवि हैं, इनको 2020 के छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार दिए गए थे 1965 में, और जो पहले ज्ञानपीठ पुरस्कारों के विजेता थे उनका नाम था जी शंकर कुरूप। ये एक मलयालम के कवि थे, इनकी रचना थी कोडक कोझल, कोडक कोझल। और पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 में दिया गया था अकीतम अच्युतम नंबूदरी को। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सारे पॉइंट्स बहुत ही शॉर्ट में बताए जाएंगे ताकि आप सभी बिंदुओं को याद रख पाएँ, क्योंकि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि आपको जो नॉलेज मिले वो आपके दिमाग में बना रहे। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में किसने डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 का खिताब जीता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रूस ने इसे जीत लिया है। देखिए फ्रेंड्स, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार ये प्रश्न इस प्रकार से भी पूछा जाता है कि डेविस कप किस खेल से संबंधित है, तो इसका उत्तर हो जाएगा टेनिस टूर्नामेंट से। तो डेविस कप 2021 किसने जीता? रूसी टेनिस महासंघ ने। डेविस कप का फाइनल रूस के डेनियल मेदवेदेव और आंद्रे रुबलेव के बीच खेला गया था, और एंड्री रुबलेव, याद रखिएगा, एंड्री रुबलेव को मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर भी चुना गया है। डेविस कप को टेनिस का विश्व कप भी कहा जाता है। यह पुरुष टेनिस में एक अंतर्राष्ट्रीय टीम इवेंट है। डेविस कप की महिला समकक्ष बिली जीन किंग कप है।
बिली जीन किंग कप, और यह अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के द्वारा आयोजित किया जाता है। पहली बार 1900 में अमेरिका और ब्रिटेन के बीच यह चैलेंज के रूप में आयोजित किया गया था। 2016 तक इस प्रतियोगिता में 135 देश भाग ले रहे थे। डेविस कप के सबसे सफल देश अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड हैं। अमेरिका ने अब तक इसे 32 बार जीता है, ऑस्ट्रेलिया ने इसे अब तक 28 बार जीता है। तो सबसे अधिक बार अमेरिका ने ही इसे जीता है। आगे बढ़ते हैं, बताइए कि Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry that is FICCI, तो फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? और इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि संजीव मेहता। देखिए फ्रेंड्स, हिंदुस्तान यूनिलीवर के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक संजीव मेहता उद्योग मंडल फिक्की के अगले अध्यक्ष होंगे। फिक्की ने सोमवार को बताया कि उसकी 18 दिसंबर को होने वाली चौरानवेवीं वार्षिक आम सभा में मेहता को नया अध्यक्ष चुना जाएगा और वो मौजूदा अध्यक्ष उदय शंकर की जगह लेंगे। तो यहाँ पर संजीव मेहता उदय शंकर जी की जगह पर आएंगे। फिक्की भारत का सबसे बड़ा और पुराना व्यावसायिक संगठन है। इसकी स्थापना हुई थी 1927 में घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम ठाकुर दास के द्वारा। मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। महानिदेशक इसके हैं अरुण चावला। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन होगा कि पूर्णतया यानी कि 100% सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल, इसको कहेंगे SAF। तो 100% SAF का उपयोग करने वाली विश्व की पहली एयरलाइंस कौन सी बन गई है? तो ये है British Airways, that is option C. तो देखिए फ्रेंड्स, SAF एक कम कार्बन तीव्रता वाला ईंधन है जिसे नवीकरणीय फीड स्टॉक्स जैसे अपशिष्ट जैसे कि वनस्पति तेल, वसा और ग्रीस से उत्पादित किया जा सकता है। फिलिप्स 66 लिमिटेड के साथ बहुत एक बहुवर्षीय समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद ब्रिटिश एयरवेज यूके में व्यावसायिक पैमाने पर उत्पादित सतत विमानन ईंधन यानी कि SAF का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन बन जाएगी। तो ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, सुसाइड पॉड को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना? तो जब भी कोई चीज़ दुनिया में पहली बार होती है वो अपने आप महत्वपूर्ण हो जाती है और एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी। तो ये प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में आएगा, याद रखिएगा। सुसाइड पॉड एक मशीन है और इसको मंजूरी मिल गई है स्विट्जरलैंड में। देखिए फ्रेंड्स, स्विट्जरलैंड एक बहुत ही महत्वपूर्ण देश है, खासतौर से स्विट्जरलैंड का जो शहर है जिनेवा। जिनेवा में बहुत सारे ऐसे वैश्विक मुख्यालय हैं जिनके नाम आपको पता होना चाहिए, उसके बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दें कि ये जो सुसाइड पॉड है इसको क्या नाम दिया गया है? इसका नाम दिया गया है सार्को कैप्सूल।
तो स्विट्जरलैंड, राजधानी बर्न, करेंसी स्विस फ्रैंक, राष्ट्रपति हैं गाय परमेलिन। और देखिए फ्रेंड्स, स्विट्जरलैंड में डॉक्टर की मदद से आत्महत्या एक सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन इसके रास्ते में कुछ कानूनी अड़चने भी आती हैं, तो उसको जो है दूर करने की बात भी कही जा रही है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपसे कहा था कि स्विट्जरलैंड में बहुत सारे संगठन हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक का एक आपका हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ यानी कि I T U. I T U का मुख्यालय आपको मिलेगा जिनेवा में। और इसी के साथ सार्वभौम डाक संघ भी है, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, इसका मुख्यालय मिलेगा आपको स्विट्जरलैंड के बर्न में। I L O का मुख्यालय भी आपको स्विट्जरलैंड में ही मिलेगा। I L O मतलब अंतर्राष्ट्रीय श्रम संघ, इसका मुख्यालय आपको मिलेगा जिनेवा में। इसके बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, इसका मुख्यालय मिलेगा आपको जिनेवा में। और W M O, W M O का मुख्यालय भी यहीं पर है, मतलब विश्व मौसम विज्ञान संगठन कहाँ पर है? जिनेवा में है। इसके बाद बात करें तो वाइपो, डब्ल्यू I P O, वाइपो मतलब विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, इसका मुख्यालय भी आपको मिलेगा जिनेवा में। आई ओ सी का भी यानी कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी, आई ओ सी का मुख्यालय भी आपको मिलेगा लुजैन में। एक ई ई सी नामक संगठन है, that is यूरोपीय आर्थिक समुदाय, इसका मुख्यालय जिनेवा में है। अंकटाड के बारे में आप जानते ही होंगे, अंकटाड का मुख्यालय भी आपको मिलेगा यहाँ पर, कहाँ पर? जिनेवा में ही। और ई ई सी भी, इसका भी जो मुख्यालय है ये मिलेगा आपको जिनेवा में। यूरोपीय ऊर्जा आयोग डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय आपको मिलेगा जिनेवा में। इसके अलावा रेड क्रॉस का मुख्यालय भी जिनेवा में है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसी के साथ आइए आगे बढ़ते हैं। विश्व असमानता रिपोर्ट 2022 यानी कि वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 को किस संस्था ने जारी किया है? चार विकल्प यहाँ पर हैं, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन, जी हाँ दोस्तों ऑप्शन डी यानी कि डब्ल्यू ई एल मतलब वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब। तो ये जो रिपोर्ट आई है इसके अनुसार भारत अब दुनिया में सबसे असमान देशों में एक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? डब्ल्यू ई एल का, इसका मुख्यालय मिलेगा आपको पेरिस फ्रांस में। देश में महिलाओं के लिए she is a change maker कार्यक्रम को किसने लॉन्च किया? She is a change maker नामक जो कार्यक्रम है इसे स्टार्ट किया गया है राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रीय महिला आयोग ने एक अखिल भारतीय क्षमता निर्माण कार्यक्रम की शुरुआत की है जिसे नाम दिया गया है she is a change maker. इसका उद्देश्य जमीनी स्तर की महिला राजनीतिक नेताओं के बीच नेतृत्व कौशल में सुधार करना है। और राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा। हाल ही में इन्हें दोबारा से चुना गया था।
2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में अरब देशों को फूड एक्सपोर्ट के मामले में कौन सा देश पहले स्थान पर है? पिछले 15 वर्षों से लगातार इस पर जो है ब्राजील पहले स्थान पर था, लेकिन ब्राजील का स्थान अब ले लिया है भारत ने। तो फिलहाल 15 साल के बाद भारत अरब देशों को फूड एक्सपोर्ट में पहले स्थान पर आ गया है। तो ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। दिसंबर 2021 में रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति ने triple R reverse repo rate को कितने प्रतिशत पर बरकरार रखने का फैसला किया है? उत्तर हो जाएगा 3.35%, यानी कि विकल्प ए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मौद्रिक नीति समिति में कितने सदस्य होते हैं, ये प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो इसका उत्तर होगा 6। इसमें 3 आरबीआई से होते हैं, 3 इंडियन गवर्नमेंट से होते हैं। और मौद्रिक नीति समिति साल में 6 बार तक आयोजित होती है, मतलब हर महीने में 2 बार ये अपनी मौद्रिक नीति को जारी करती है। और मौद्रिक नीति समिति के अध्यक्ष होते हैं रिजर्व बैंक के गवर्नर। वर्तमान में कौन है? शक्तिकांत दास, जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के 25वें गवर्नर हैं, 25वें क्रम के। कई बार ये भी एग्जाम में आता है कि रिजर्व बैंक का जो सिंबल है उसमें कौन सा जानवर है, तो एक रॉयल बंगाल टाइगर है, और उसमें जो वृक्ष है वो ताड़ का वृक्ष है, पाम ट्री। जर्मनी के चांसलर कौन बने हैं? जैसा कि आप जानते हैं, एंजेला मर्केल ने हाल ही में जर्मनी के चांसलर के पद से इस्तीफा दे दिया है। उसके बाद ओलाफ स्कोल्ज जर्मनी के चांसलर बन गए हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये ओलाफ स्कोल्ज। और जर्मनी एक यूरोपियन देश है, यहाँ पर यूरो मुद्रा चलती है, राजधानी इसकी बर्लिन है, ये तो आप जानते ही हैं। और आईएसएसएफ का जो हेडक्वार्टर है वो भी जर्मनी में ही है, जर्मनी के म्यूनिख में। तो दोस्तों ये थे आज के 10 प्रश्न। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अब 3 प्रश्न आपसे, अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो बताइए कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया गया? बिम्स्टेक देशों के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास पेन ईएक्स का आयोजन कहां पर किया जाएगा? और हाल ही में अपने मौजूदा 5 दिवसीय कार्य सप्ताह को 4.5 दिन में बदलने वाला देश का, मतलब दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो ये 3 प्रश्न आपके लिए हैं, जिसका उत्तर मैं दूंगा आपको कल, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ लगातार, और अगर वीडियो को पसंद आता है तब आप प्लीज़ लाइक और शेयर भी इसे किया करें, ताकि अधिक से अधिक लोगों तक आप इसे पहुंचा सकें। देखिए दोस्तों, ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है, इसलिए अधिक से अधिक आप इसे शेयर जरूर करना। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।